तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस बहुत ही ज़बरदस्त ट्वेल्व क्लास के इतिहास की क्लास में। बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है और आप शर्त के मुताबिक आपको बोले थे कि एक बुक आपको हम कंप्लीट करा देंगे और कल दूसरा बुक आपका, लेसन की बात नहीं कर रहे, कल दूसरा बुक आपका कंप्लीट हो जाएगा। परसों आपका तीसरा बुक, यानी कि दो तीन दिन में पूरा का पूरा आपका बुक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद से बाबू आपके लिए सब्जेक्टिव का मस्ट vvi इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आएंगे, बहुत ही शानदार है। और एक बार सब्जेक्टिव ख़त्म हो जाए तो एक आपको आपका हम टेस्ट लेंगे ताकि आप तैयार हैं कि नहीं एग्ज़ाम के लिए बहुत शानदार तरीक़ा से। उस टेस्ट में हम बस बताएंगे, लास्ट में आंसर की दे देंगे, लेकिन आपको वो क्वेश्चन देंगे, आपको खुद आंसर बताना है। थोड़ा बहुत हम हिंट करेंगे, ठीक है, लेकिन देखते हैं अगर आप उस क्वेश्चन में पूरा का पूरा आपको साठ या पैंसठ क्वेश्चन का टेस्ट रहेगा, चलिए मानते हैं कि सौ क्वेश्चन का टेस्ट रहेगा, अगर उसमें से आप चालीस भी बना देंगे ना, चालीस भी, तो आपकी तैयारी बहुत शानदार है बाबू, ठीक है। तो वो टेस्ट जैसे ही आपका पूरा का पूरा ये कंप्लीट होगा, एक हिस्ट्री का टेस्ट होगा और एक जियोग्राफी का टेस्ट होगा। टेस्ट दो दो लगाना है आपको, टेस्ट सेट कितना लगाना है, दो दो सेट लगाना है आपको, टेंशन मत लीजिए। आपका तैयारी शानदार हो जाना चाहिए और कमेंट करते रहिए। कमेंट करने से देखिए होता क्या है, याद हो जाता है। जितना बार आप कमेंट, जिस जैसे मान लीजिए हम क्वेश्चन अगर बोल रहे हैं तो ऑप्शन में से देख के कमेंट कीजिए, कमेंट करने से आपको पूरा का पूरा बाबू याद हो जाएगा। आप सोच रहे होंगे कि सर हम ऐसे ही याद कर लेंगे, तो बाबू वो भूल जाइएगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग बिना देर किए सेशन को शुरू करते हैं। यहाँ देखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देवता को, ठीक है, वैदिक पंथों में युद्ध का देवता कहा जाता है? तो इंद्र को, यहाँ पे इंद्र का इमेज दिख रहा है, देखिए तो ये लग रहा है ना एकदम विकराल रूप, एकदम इंद्र की तरह जबरदस्त, तो वज्र लिए हुए हैं यहाँ पे हाथ में हड्डी, ठीक है। इंद्र को युद्ध का देवता भी कहा जाता है और वर्षा का देवता भी कहा जाता है। आपको अगर पिछला वीडियो देखे होंगे तो उसमें बताइए, आप बताइए कि यम किसके देवता हैं, यम और वरुण किसके देवता हैं, कमेंट में बताइए, ये दोनों बताइए आप, ठीक है। यहाँ लिख भी दिए हैं, कुबेर हो गया धन के देवता, वरुण हवा के देवता, ये पूरा का पूरा हम लिख दिए। कौरव कितने, कौरव किसके पुत्र थे बताइए। कौरव जो थे, कौरव पता है सौ भाई थे, बाप रे बाप, उस समय लंबा प्रोडक्शन था। कित किसके पुत्र थे बताइए? तो वो धृतराष्ट्र के पुत्र थे। किसके? ये अंधे थे बेचारे धृतराष्ट्र, इन्हीं के सौ पुत्र थे, आपको पता होना चाहिए। और एक और बात बता दें, ये पता है ये धृतराष्ट्र किसके पुत्र थे? जैसे ये तो हो गए इनके पुत्र, तो ये हो गए धृतराष्ट्र। धृतराष्ट्र आप बता सकते हैं कमेंट में किसके पुत्र थे, ठीक है। अगर आप कमेंट में बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं, क्योंकि इनके मम्मी मतलब एक तरह से इनके पिता दो शादी किए थे, एक एक माँ से ये हैं और एक माँ से पांडु थे, ठीक है। तो आपको बताना है। चलिए यहाँ देखिए, हस्तिनापुर के राजा पांडु थे। अब कहिएगा सर ये पांडु कौन है, तो सुनो, विचित्र वीर्य जो थे, विचित्र वीर्य ने दो शादी की है। कितनी शादी? दो शादी। एक का नाम था अंबिका और एक का नाम था अंबालिका। तो अंबालिका जो है, ठीक है, जो अंबालिका है उससे हुए आपका, यहाँ पे लिखिए तो अंबालिका से पांडु हुए और अंबिका से हुए आपके धृतराष्ट्र। तो समझ में, और इनके सौ पुत्र हुए धृतराष्ट्र के और पांडु के पांडव पांच पुत्र हुए, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए, मनुस्मृति के अनुसार विवाह कितने प्रकार के होते हैं? तो विवाह बाबू आठ तरह का होता है, देख रहे हैं ना, जोड़े का संगम, ठीक है। तो ये आठ प्रकार के विवाह होते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्राचीन स्मृति कौन सी है? तो मनुस्मृति है, याद रखिएगा मनुस्मृति है। यहाँ देखिए एक और है यहाँ पे याज्ञवल्क्य स्मृति, जिसमें जुआ खेलने को उचित माना गया। बोला कि कोई बात नहीं, याज्ञवल्क्य स्मृति जो बुक है उसमें लिखा गया कि जुआ आप खेल सकते हैं। मनुस्मृति में ऊंची जाति को ज़्यादा वरीयता दिया गया है, ठीक है। और देखिए ना, इसमें आपको देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा जो ऊंची जाति के हैं ना, उन्हीं को प्रधानता ज़्यादा दिया जाता था, ठीक है। अब देखिए यहाँ देखिए, आठ प्रकार का विवाह और सोलह संस्कार मनुस्मृति में। सोलह संस्कार आप जानते हैं, जिसमें लास्ट वाला संस्कार जो सीखते हैं वो अंतिम संस्कार होता है, कि लास्ट में संस्कार सीखते हैं कि मरते कैसे हैं, वही अंतिम संस्कार है। यहाँ देखिए, महाभारत में आलोचनात्मक संस्करण किसने तैयार किया, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये मस्ट vvi है, ये दो तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है। B N Sukthankar, B N Sukthankar, ये देखिए महाभारत का सीन दिया भी है। माता के नाम पर पुत्रों का नामकरण किस परंपरा का राजवंश है? तो ये हो जाएगा सातवाहन में माता के नाम के अनुसार। जैसे मान लीजिए कि हम लोग से अभी पिता का नाम पूछा जाता है ना, आप सबको बताया भी थे बाबू हम, ठीक है, तो हम लोग पापा का नाम बताते थे, लेकिन सातवाहन काल में, ठीक है, किसके लड़के हो अगर पूछा जाए तो माँ का नाम लोग बताते हैं। जैसे कि आपको एक चीज़ याद होना चाहिए, जैसे महाभारत में हमेशा अर्जुन को कुंती पुत्र कहा जाता है, ठीक है, उनके पिता का नाम नहीं रखा जाता है। गोत्र किसका सूचक है? पहले गोत्र होता क्या है? तो देखिए, हर व्यक्ति किसी न किसी धर्म और जाति से होता है, तो उसकी पहचान, उसके खानदान की पहचान गोत्र कराता है कि उसके पूर्वज किस खानदान के हैं। तो ये पूर्वज वाला ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, दुर्योधन की माँ का क्या नाम था? दुर्योधन की माँ बेचारी, देखिए इनके दुर्योधन के पिता तो धृतराष्ट्र थे जो अंधे थे, ठीक है, तो जो बेचारे अंधे थे तो इनकी पत्नी बोली कि जब हमारे पति कुछ नहीं दे सकते हैं तो हम भी अपने आंखों पर पट्टी बांध लेंगे, इसीलिए ये पट्टी बांधा गया। और ये हैं आपकी गंधारी और इनके पुत्र ये वाले हैं आपके कौन, ये पुत्र हैं, अंधे दिख रहे हैं, अगर अंधे होंगे अगर ये तो ये हो जाएंगे आपके कौन, धृतराष्ट्र, नहीं तो ये दुर्योधन है।
यहाँ देखिए, अंबिका से धृतराष्ट्र और अंबालिका से पांडु यानी पैदा हुए। समझिएगा, अंबिका से पैदा हुए थे कौन? धृतराष्ट्र, और अंबालिका से हुए पांडु। अब ये अंबिका कौन है? तो यही है विचित्र वीर्य की दोनों पत्नियां। चलिए अगला क्वेश्चन, किस वंश का राजा बहुपत्नी प्रथा मानता था? बहुपत्नी माने कि एक पति कई गो पत्नी रख सकता है। तो सातवाहन वंश में ऐसा होता था कि एक पत्नी बहुत सारी, एक पति बहुत सारा पत्नी रख सकता है, मतलब लॉट्स ऑफ वाइफ पहले के राजा रखते भी थे। सातवाहन राजाओं की पत्नियों का नाम गौतम और वशिष्ठ गोत्र में होता है। सुनिए, जब भी सातवाहन राजा शादी करता है तो वो एक गोत्र है, खानदान है, जिसमें गौतम और वशिष्ठ गोत्र आता है। जैसे कि आपको राजा का नाम याद होना चाहिए सातवाहन में, सातवाहन में गौतम पुत्र सतकर्णी और वशिष्ठ पुत्र पल्लव, ये दो प्रकार के राजा हैं। तो देखिए उसमें वंश का नाम लिखा है कि नहीं, तो वंश का नाम हमेशा माँ के नाम पर रखता है। वर्ण व्यवस्था कितने हैं? तो वर्ण व्यवस्था टोटल चार हैं। कौन कौन बाबू? शूद्र, शूद्र समझते हैं माने चार प्रकार के इस समाज को बांट दिया गया था। शूद्र माने जो खेत वेत में काम करे ना, नौकरी करे, उसे शूद्र कहते हैं, ठीक है। वैश्य माने जो व्यापार करे, ठीक है। और उसके क्षत्रिय माने जो लड़ाई करे, क्षत्रिय ये वाला अच्छा रहेगा। और जो ज्ञान दे उसे ब्राह्मण कहते हैं। तो आपको लग रहा होगा ब्राह्मण माने पंडित जी लोग जाति है, जाति होती के नाम पर नहीं, कर्म के नाम पर पहले बांटा गया था। तो चार प्रकार का वर्ण है, याद रखिएगा ये चार प्रकार का। यहाँ देखिए हिंदू धर्म में चार वर्ण व्यवस्था है। ब्राह्मण जो शिक्षा देता है, जैसे आप हम, हम आपको शिक्षा दे रहे हैं तो कर्म के अनुसार हम ब्राह्मण हुए। आर्मी आपको रक्षा करता है ना तो वो क्षत्रिय हुआ, ठीक है। और जो व्यापारी हो गए अंबानी, वो हो गए वैश्य। और शूद्र जो नौकरी कर रहा है ना, सरकारी चाहे कोई भी नौकरी, वो शूद्र हो गया। चलिए <clears throat> अगला देखिए, द्रोण, आपको पता होना चाहिए आदित्य तिरंजा तीरंदाज बनाना चाहते थे अर्जुन को। जो द्रोण, गुरु द्रोणाचार्य द्रोण है, वो चाहते थे कि पूरे विश्व में सबसे अच्छा धनुष चलाने वाला अर्जुन बन जाए। लेकिन पता है, वे वैसे ये अर्जुन को बनाना चाहते हैं, आंसर होगा, लेकिन इनको एक लड़का इनका कॉपी मार लिया। कौन? अर्जुन से भी अच्छा तीर चलाने लगा, ठीक है। वो ऐसा एक बार ऋषि मुनि, एक बार एक एकलव्य अपने गुरु इसको ए, क्या बोलते हैं, द्रोणाचार्य द्रोण को देखे और देखने के बाद उनको अंदर धनुष चलाने की इच्छा हुई। तो उन्होंने, कौन आपको एकलव्य थे, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट, एकलव्य ने द्रोण की चारे की मूर्ति बना लिया। मूर्ति बना करके उनके सामने ज्ञान अर्जित करने लगे, धनुष बाण सीखने लगे। और पता है पूरे विश्व में एकलव्य सबसे अच्छा धनुष चलाने वाला बन गया। लेकिन पता है अर्जुन को बोले थे द्रोण कि अर्जुन तुम्हारा इतना धनुष चलाना ताकतवर कोई नहीं होगा। अब देखिए द्रोण कितना घटिया दिमाग लगाए हैं, जा करके अब बोले कि देखो एकलव्य से कि एक काम करो, तुम तो मेरा ही मूर्ति बना करके और तब वहाँ ज्ञान को सीखे हो, जबकि पता नहीं मूर्ति बना के लोग कैसे गुरु से ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। वो पहले की बातें हैं, पता नहीं झूठ है कि सच है, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया कि बोला कि ठीक है मेरा मूर्ति मेरा ही ना है, तो एक काम करो गुरुदक्षिणा में मुझे अपना अंगूठा दे दो। उन्होंने वो देख सकते हैं गुरुदक्षिणा में एकलव्य ने अपना अंगूठा काट के दे दिया। और ये क्यों अंगूठा मांगे थे? क्योंकि जब तीर और धनुष खींचा जाता है तो उसमें अंगूठे का सहारा लेना पड़ता है। और इस तरह से अब पूरे विश्व में सबसे अच्छा तीरंदाज धनुष चलाने वाला अर्जुन हो गए और एकलव्य नहीं रहा, क्योंकि गुरु द्रोणाचार्य इनके साथ छल किए हैं। नफरत है ऐसे लोगों से, काट डालो इसको। यहाँ देखें, मौर्य वंश को बौद्ध ग्रंथों में किन कुल में मान, किन मौर्य वंश को बौद्ध ग्रंथों में किन, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया, किन कुलों में माना जाता है? तो देखिए मौर्य वंश के जो थे ना उनको क्षत्रिय माना जाता है, माने लड़ाई करने वाला। लेकिन पंडित जी जो ब्राह्मण थे वो शूद्र मानते थे, बोलते थे बहुत घटिया छुटका जात है सब मौर्य वंश, ठीक है। तो ब्राह्मण अपने आप को बहुत ऊंचा मानते हैं, ये दिमाग में बैठा लीजिए। जबकि इनको पता होना चाहिए कि भिक्षा मांग के ही खाते हैं, लोगों के यहाँ जा कर के ही खाते हैं, लेकिन ब्राह्मण अपने आप को क्या करते हैं, बड़ा मान। इस दुनिया में कोई बड़ा नहीं है, कर्म सबसे बड़ा है, ये याद रखिएगा। अगर कोई ऐसा कर रहा है, ठीक है, तो इस पृथ्वी के लायक नहीं है। यहाँ देखिए ये लिख भी दिए हैं हम। अब आते हैं शक जाति, ठीक है। तो शक जनजाति निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से आए थे? तो मध्य एशिया से आए थे, आपको पता होना चाहिए क्या, मध्य एशिया से आए थे। और यहाँ देखिए शक राजा रुद्रदमन, रुद्रदमन शकों के राजा थे। उन्होंने सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण कराया था, लेकिन सुदर्शन झील बनवाया नहीं था, क्योंकि सुदर्शन झील जो गुजरात में है उसको बनाए थे चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। बस इनका पुनर्निर्माण दोबारा निर्माण करवाया था, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, हम बताए भी हैं। चलिए, गोत्र में अंतर्विवाह किसे कहते हैं? अंदर के विवाह को अंतर्विवाह कहते हैं, बाह्य विवाह, अंतर्विवाह माने एक ही जात में विवाह, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, भीम की पत्नी कौन थी? भीम की पत्नी एक राक्षसनी थी, आपको पता होना चाहिए, लेकिन उनको दिल आ गया था किस पर? भीम पर, उनके बल को देख करके। तो हिडम्बे, हिडम्बा थी, याद रखिएगा, हिडम्बा, हिडम्बा भीम की पत्नी थी। और इसका पुत्र हुआ राक्षस हुआ घटोत्कच, भीम का पुत्र हुआ, ये भी बहुत बलशाली था। अगला क्वेश्चन है, मानव जीवन के संपूर्ण जीवन को कितने आश्रम में बांटा गया है? तो मानव जीवन को टोटल चार आश्रम में बांटा गया है। कितने आश्रम में? चार आश्रम में बांटा गया है। सबसे पहले आपको बांटा गया है, देखिएगा, आप अगर बड़े हो जाते हैं तो पाँच वर्ष से लेके पच्चीस बरस तक, ठीक है, ब्रह्मचार्य जीवन बिताना है। ब्रह्मचार्य का मतलब इन्हें उन्हें झाँक ताक नहीं करना है, ठीक है, लड़कियों को देखना ही नहीं है, ब्रह्मचार्य जीवन एकदम बिताना है। उसके बाद से जब आप पच्चीस वर्ष के हो जाते हैं तो गृहस्थ जीवन, शादी ब्याह करके अपना फैमिली देखना है पचास वर्ष तक। पचास वर्ष से पचहत्तर वर्ष तक आप वृद्धा अवस्था में नाती पोता के साथ खेलिए, और उसके बाद से पचहत्तर वर्ष से अधिक में संन्यास ले लीजिए, घर को त्याग दीजिए, ठीक है, उतना आदमी जीवित रहेगा तब।
द्रौपदी किसकी पत्नी थी? अर्जुन की पत्नी थी। उन्हें एक स्वयंवर में जीता गया था, ठीक है, याद होना चाहिए। पंचाल नरेश द्रुपद यही है, पंचाल नरेश। सबसे पूछा जाएगा पंचाल सॉरी द्रुपद कहाँ के राजा थे, तो पंचाल के राजा थे। इन्होंने एक स्वयंवर रचा, स्वयं से जो वर चुना जाता है, पति चुना जाता है, उसी को स्वयंवर कहते हैं, ठीक है। बोला कि अगर इधर नीचे थाली रख दी है, ऊपर एक मछली बांध दी है, ठीक है, बोले कि इस थाली में देख करके मछली को जो आंखों में तीर मार देगा उससे अपनी बेटी का शादी करा देंगे, ठीक है। तो यही हो जाएगा, द्रौपदी का शादी अर्जुन से हुआ था। लेकिन पता है क्या हुआ, जब वो घर लेकर के गए पत्नी को, तो जा कर के बोले कि मम्मी हम कुछ लाए हैं, तो उनकी मम्मी बोली कि पांचों भाई बांट लो। अब ये मामला फंस गया, पांचों भाई बांट लो, इसीलिए इनको पंचाली कहा जाता है, क्योंकि पांच व्यक्तियों की पत्नी है, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, पंचाली। यहाँ देखिए सौ के अंत्येष्टि और मृत, देखिए यहाँ पे चंडाल समझते हैं, चंडाल किसे कहते हैं, जो शव को जलाता है, आ, मुर्दा वगैरह जो भी होता है पशु, उसको छूता है, इधर उधर करता है, नीचे ज़मीन में दफनाता है, उसको चंडाल बोला जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए तो ह्वेनसांग जी हैं, ठीक है, चीनी यात्री। सातवीं शता ओ सॉरी बता भी दिए, सातवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत में आने वाले चीनी यात्री कौन थे, तो ह्वेनसांग थे। ह्वेनसांग याद रखिएगा, ह्वेनसांग ये किसके काल में आए थे, हर्षवर्धन के काल में आए थे ये ह्वेनसांग, ठीक है। और इन्होंने, और ये एक टीचर नहीं, एक क्या बोलते हैं, छात्र के रूप में यहाँ पढ़ने के लिए आए थे। चलिए यहाँ पे लिख भी दिए हैं कि ह्वेनसांग एक चीनी बौद्ध तीर्थयात्री थे जो हर्षवर्धन के समय आए थे, पंद्रह वर्ष तक यहाँ रहे हैं। फाह्यान चंद्रगुप्त मौर्य के काल में आए थे। मात्र दो चीनी यात्री का नाम याद रखिएगा, ह्वेनसांग और फाह्यान, ठीक है। फाह्यान ने किताब लिखा है फो क्यू की और ह्वेनसांग ने लिखा है सी यू की, तो ये तो आपको याद नहीं होगा, ठीक है, और पूछेगा भी नहीं एग्जाम में, बस याद रखिएगा ह्वेनसांग, हर्षवर्धन, अब फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया है। अभी बताएंगे आगे कि चंद्रगुप्त द्वितीय अपने भाई को मार के अपनी भाभी से ही शादी कैसे कर लिया है। दुर्योधन ने युधिष्ठिर को किस खेल में के लिए आमंत्रित किया? ये युधिष्ठिर हैं पांचों पांडव में से सबसे बड़े युधिष्ठिर हैं, ठीक है, अर्जुन नहीं है, बहुत लोग के दिमाग में अर्जुन चलता है। तो दुर्योधन बुलाया युधिष्ठिर को, कौन, यहाँ पे द्यूत क्रीड़ा यानी कि जुआ के खेल बुलाने के लिए, याद रखिएगा द्यूत क्रीड़ा जुआ खेलने के लिए बुलाया था, ठीक है। और उस समय युधिष्ठिर पूरा का पूरा संपत्ति, अपना राजपाट, अपने भाई को भी हार चुके थे, यहाँ तक कि अपनी बीवी द्रौपदी को भी हार चुके थे। युद्ध में अपनी द्रौपदी के साथ दुर्योधन को कुछ, दुर्योधन से सब कुछ हो गया, यहाँ पे सब कुछ हार चुके थे। इनमें से कौन मनीषी वाकाटका वंश के थे? तो वाकाटका वंश की मनीषी थी, यहाँ पे हो जाएगा प्रभावती गुप्त। आप कहिएगा सर ये वाकाटका वंश क्या होता है, ये भी एक वंश था। अब आपको थोड़ा सा कहानी समझा रहे थे, अभी आपको बताए थे चंद्रगुप्त द्वितीय बताए थे, चंद्रगुप्त द्वितीय अपने भाई रामगुप्त को मार करके और ध्रुव देवी से शादी कर लिए थे। कि-, किसे? ध्रुव देवी से शादी कर लिए, मान लीजिए चंद्रगुप्त द्वितीय। और ध्रुव देवी की जो पत्नी, अ, बेटी हुई वही थी प्रभावती गुप्त, जिसको एक वा-, वाकाटका वंश के राजा से शादी हुआ था। उस वाकाटका वंश का राजा का नाम था रुद्रसेन। क्या नाम था? रुद्रसेन, याद रखिएगा। <clears throat> मनुस्मृति के अनुसार पुरुष कितने प्रकार से धन अर्जित करते हैं? कितना तरीका से कमा सकता है? सात तरीका से। अब महिला छह तरीका से कमा सकती है। अब कहिए सर महिला कैसे कमाएगी? कमाने का मतलब, धन अर्जित करने का मतलब कमाना ही नहीं होता, कहीं से धन मिल जाए। पति से धन ले सकती है, भाई से धन ले सकती है, मम्मी पापा से धन ले सकती है। ये सब चीज़ें हैं छः प्रकार का, ठीक है। यहाँ छः प्रकार का धन महिला अर्जित करती है और पुरुष सात प्रकार का। सूत पीटक किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से है। बौद्ध धर्म में त्रिपीटक है। कितने पीटक है? त्रिपीटक, ठीक है। सूत पीटक, अभिधम्म पीटक और विनय पीटक, याद रखिएगा। सूत पीटक, अभिधम्म पीटक और विनय पीटक। विनय पीटक में बौद्ध धर्म को कैसे अपनाते हैं उसके बारे में चर्चा किया गया है। तो नीचे आपको पूरा का पूरा यहाँ देखने को मिल जाएगा। सूत पीटक, विनय पीटक, अभिधम्म पीटक बौद्ध धर्म के त्रिपीटक हैं। भारत का सबसे महत्वपूर्ण उपदेश कौन है? देखिए पूरे भारत में अगर सबसे ज़्यादा कोई ज्ञान देने वाला उपदेश है तो वह है गीता, भगवत गीता, याद रखिएगा। इसमें किसी भी धर्म से रिलेटेड, देखो हिंदू धर्म का माना जाता है लेकिन ये सभी धर्मों के लोग इसको पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे सभी धर्मों के किताब में ज्ञान भरा हुआ है, गीता हो कुरान हो, ठीक है। हस्तिनापुर की खुदाई किस पुरातात्विक ने किया? तो आपको बीबी लाल बताए थे ना, बीबी लाल ने किया था, ठीक है। बीबी लाल हो गई थी हस्तिनापुर में, क्योंकि हस्तिनापुर में पांडवों ने द्रौपदी को हरा दिया था तो बीबी गुस्से से लाल हो गई, बीबी लाल याद रखिएगा। अब देखिए उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हस्तिनापुर यानी कि मेरठ में खुदाई हुई थी, यही है यूपी में, जो बीबी लाल द्वारा कराया गया था। महाभारत में वर्तमान में कुल कितने श्लोक हैं? श्लोक माने मंत्र समझते हैं, वही समझ लो, मंत्र वैसे नहीं होता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में तो लगभग चौरासी सौ या अठासी सौ था, लेकिन कुल उपदेश हो गए हैं एक लाख, याद रखिएगा। कुल उपदेश कितने हो गए हैं? एक लाख हो गए हैं वर्तमान में। ये देखिए कितना बार क्वेश्चन पूछा गया है कि महाभारत किसने लिखा है, देखिए बहुत बार पूछा गया है। तो आप बताइए महाभारत में खूब लड़ाई हुआ है ना, ठीक है, खूब जबरदस्त लड़ाई हुआ है। तो वेद, बहुत सारा वेद व्यास यहाँ पे याद रखिएगा, वेद व्यास ने लिखा है, बहुत सारे झगड़ाओं को वेद आ गया है। महाभारत को वेद व्यास, रामायण को वाल्मीकि और मनुस्मृति को मनु ने लिखा है। तो रामायण को वाल्मीकि ने लिखा था। अब ये कैसे याद रखिएगा, तो आप देखिए रामायण जब भी आपको देखेंगे तो उसमें भगवान राम के बाल लीला यानी बचपन का बड़ी कहावत है, ठीक है। तो वाल्मीकि याद रखिएगा। महाभारत में खाली लड़ाई है, ठीक है।
अब यहाँ देखिए, पंचाल नरेश बताए थे ना, द्वारा रचा गया स्वयंवर में द्रौपदी को किसने जीता? अर्जुन ने जीता था, मछली की आंख में तीर मार करके। यहाँ देखिए तो द्रौपदी का बहुपति विवाह हुआ था। बहुपति माने पत्नी एगो, अब पति बहुत सारा, ठीक है। अब बहुपत्नी का मतलब होता है कि पति एक और पत्नी बहुत सारा, ठीक है। तो यहाँ पति रहेंगे एक और पत्नी बहुत सारी रहेंगी, तो उसे कहते हैं बहुपत्नी। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे, कुछ खास इसमें नहीं है। प्राचीन भारत के महाकाव्य का क्या नाम है? महाभारत। अगर रामायण होता तो रामायण ही दे देते। पुराने भारत का ये महाकाव्य है। महाकाव्य दो हैं यहाँ पे, रामायण और महाभारत। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराण अठारह है, ये पूछा गया है, याद रखिएगा। पुराण क्या है? अठारह है, जिसमें कि सबसे इंपॉर्टेंट आपको माना जाता है विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण, याद रखिएगा। विष्णु पुराण और मत्स्य पुराण यहाँ लिख दिए हैं। पुराण अठारह है, लेकिन सबसे प्रमुख माना जाता है विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण और वायु पुराण। तो विष्णु पुराण में मौर्य वंश के बारे में बताया गया है। इस किताब में मत्स्य में सातवाहन विष्णु भगवान के दस अवतार और वायु पुराण में गुप्त काल के बारे में बताया गया है। क्यों वायु पुराण को याद रखिए कैसे? वायु हवा दिखता है जी, गुप्त रहता है, तो गुप्त याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? अठारह दिनों तक चला। पुराण भी कितने होते हैं? अठारह ही होते हैं, याद रखिएगा। महाभारत में यहाँ दो हो गया, महाकाव्य में दो। गंगा के पुत्र का क्या नाम था? भीष्म। यही है भीष्म पितामह। इनको एक वरदान मिला था कि जब मन करेगा तब मरेंगे, इच्छा पूर्ति वाला वरदान, ठीक है। लेकिन एक एक इनको मन किया, क्योंकि अर्जुन इनके शरीर में इतना बाण मार दिए थे कि पूरा का पूरा शरीर छल्ली हो गया था। अंत में इनको अपने आप को हार मान के मृत्यु को प्राप्त होना पड़ा, ठीक है। यहाँ देखिए, ज़्यादा शुद्ध हिंदी नहीं ना ढकेल दे रहे हैं। यहाँ देखिए, महाभारत की रचना किस भाषा की है? ये भी उन्नीस चौदह और दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि महाभारत की रचना संस्कृत का है, ठीक है, संस्कृत में लिखा गया है। यहाँ देखिए, श्रीमद् भगवत श्रीमद् भगवत गीता पर किसके विचार है? तो बहुत सारे लोग ने विचार दिया था, महात्मा गांधी, विवेकानंद, ये बोले कि ये आप पढ़िए, इससे ज्ञान अर्जित होता है, ठीक है। यहाँ देखिए, बहुत बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर इस सबको पढ़ते हैं। भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल कहा जाता है? गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, क्योंकि इसी में लोग ज़्यादा स्कूल वगैरह खोलें, बड़ा बड़ा विश्वविद्यालय। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। अब थोड़ा सा महावीर कौन थे? तो देखिए, धर्म में दो प्रकार का मेन मेन धर्म हुआ, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। तो जैन धर्म के चौबीस नंबर के गुरु थे, एक नंबर ऋषभ देव और डायरेक्ट तेईस नंबर पार्श्वनाथ, और चौबीस नंबर थे महावीर स्वामी, जिनका जन्म कुंडग्राम में हुआ था, ये आप याद रखेंगे।
चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी जिनका जन्म 540 में कुंडग्राम में वैशाली में हुआ था और वैशाली यहाँ पे बयालीस वर्ष की उम्र में इनको ज्ञान प्राप्ति हुई। तीस साल की उम्र में ये घर छोड़ दिए और बारह साल तक तपस्या किए, तो बयालीस उम्र नहीं हो जाएगा जी। ज्ञान की प्राप्ति हुई रिजुपालिका नदी के किनारे, याद रखिए रिजुपालिका नदी के किनारे जाम्भी ग्राम में साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ। एक वृक्ष था बहुत बड़ा, ठीक है, याद रखिएगा एक वृक्ष था ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे बैठे हुए थे साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। और पावापुरी में इनकी मृत्यु हो गई थी और अंतिम उपदेश वहीं पे दिए। पहला उपदेश राजगीर और अंतिम उपदेश पावापुरी। अब देखिए इन्होंने तीन गो रत्न दिया, सम्यक ज्ञान, सम्यक विश्वास और सम्यक आचरण, ठीक है, तीन गो रत्न दिया। सूत पीटक, सूत पीटक किस धर्म से है? तो सूत पीटक आपको बता देगा, बताए थे अभी, बौद्ध धर्म से है। विनय पीटक, सूत पीटक, अभिधम्म पीटक। बौद्ध धर्म में तीनों पीटक यहाँ पे लिख दिए। सूत पीटक में उपदेश दिया गया है, विनय पीटक में कैसे बौद्ध धर्म में प्रवेश करेंगे उसकी चर्चा है, अभिधम्म में कर्म कांड की चर्चा है। स्तूप किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म में स्तूप बनाया गया है। ऐसे आप देखे होंगे, ऐसे बड़ा बड़ा एकदम गुंबद टाइप का स्तूप बनाया गया है, ठीक है। अंगुत्तर निकाय किस से संबंधित है? तो ये भी बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। अंगुत्तर निकाय में क्या लिखा गया? अंगुत्तर निकाय में बुद्ध के जितने भी शिष्य हैं वो अपना अपना उपदेश लिखे हैं। प्रथम जैन संगति कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्रा में हुआ था, याद रखिएगा। प्रथम जैन संगति पाटलिपुत्रा ही है, ठीक है। महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो महा नहीं, ये नहीं होगा। महावीर के बचपन का नाम सिद्धार्थ नहीं, ये गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ है, ठीक है। महावीर के बचपन का नाम है वर्धमान, क्या नाम है? वर्धमान, याद रखिएगा। यहाँ देखिए महावीर ने पंचायन धर्म को अपनाया था। कहिएगा ये कौन सा धर्म है सर? सुनिए, हम लोग विद्यार्थी जीवन में हैं और विद्यार्थी जीवन में बोला गया है कि हमें पांच चीज़ों को त्याग करना है, ठीक है। धन को इकट्ठा नहीं करना है, चोरी नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, हिंसा नहीं करना है और ब्रह्मचर्य जीवन अपनाना है। लेकिन बोले हैं महावीर स्वामी की सबका जड़ ई है। जिस दिन कोई भी व्यक्ति अगर ब्रह्मचर्य जीवन अपना लेगा, यानी कि वाइफ से मतलब नहीं, वाइफ से मतलब माने गर्लफ्रेंड वगैरह नहीं रखेगा, तो समझ जाओ कि है सब अपने से फॉलो हो जाएगा। जब आप रखते हैं तो सबसे पहला काम कि इसके लिए क्या करते हैं, आप धन इकट्ठा करते हैं गिफ्ट देने के लिए, चोरी भी कर लेते हैं, पैसा नहीं रहता है तो झूठ भी बोलते हैं, अगर दिक्कत हो जाए अगर गर्लफ्रेंड के साथ तो झगड़ा हिंसा भी कर लेते हैं। तो सब का जड़ है ब्रह्मचर्य, इसको अपना लो, ये सब अपने से ठीक हो जाएगा, ठीक है। शांति का स्तूप किस धर्म का है? तो ये हो जाएगा आपका बौद्ध धर्म का है शांति का स्तूप। यहाँ देखिए भारत के मध्य प्रदेश में शांति स्तूप है, ये रट लीजिए, ये दो तीन बार पूछा गया है, नहीं तीन बार शायद पूछा गया है। शांति स्तूप मध्य प्रदेश में, और सांची बोलेगा, एक मिनट, ये सांची होगा, सांची, सॉरी हाँ, ये सांची स्तूप हो जाएगा मध्य प्रदेश, ठीक। और शांति स्तूप हो जाएगा बिहार, याद रखिएगा शांति बिहार में शांति, ठीक है। और सांचो यानी सांची कहाँ पे हो जाएगा? मध्य प्रदेश, ठीक है, याद रखिएगा। शांति बिहार में, वैसे हो नहीं शांति, लेकिन ये याद रखिएगा। यहाँ देखिए बौद्ध संगति, बौद्ध लोगों का मीटिंग हुआ था, तो तृतीय बौद्ध संगति कहाँ हुआ था? तो हो जाएगा वाराणसी, कुंडग्राम, सारनाथ, और चौथा है पाटलिपुत्र। तो यहाँ तृतीय हो जाएगा आपका, यहाँ लिख के भी होंगे पाटलिपुत्र में। वैसे यहाँ पे एक बिहार का मैप बनाना चाहिए था, तब आपको समझ में आता। एक से लेकर के और यहाँ तीन तक बिहार में ही बौद्ध संगीति हुआ है, ठीक है। तो प्रथम बौद्ध संगीति यहाँ राजगीर में एक नंबर, नीचे एक नंबर, ठीक। द्वितीय वैशाली यहाँ पे है, थोड़ा सा नीचे आ जाए, वैशाली दो नंबर, नीचे एक नंबर, ऊपर दो नंबर, अब बीच में हो जाएगा पाटलिपुत्र तीन नंबर, तृतीय बौद्ध संगीति, नीचे एक, ऊपर दो वैशाली, और तीन में कौन सा हो जाएगा आपका पाटलिपुत्र पटना वाला बौद्ध का मीटिंग। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन है? तो चौबीस नंबर पे आते हैं महावीर स्वामी, जिनका बचपन का नाम क्या था आप कमेंट कीजिए। बचपन का नाम क्या था बाबू आप कमेंट कीजिए। यहाँ देखिए त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। एक minute, wait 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 wait, Tripitaka किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म। त्रिरत्न किस धर्म से लिया गया है? त्रिरत्न, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा जैन धर्म से लिया गया है। किस धर्म से लिया गया है? जैन धर्म से लिया गया है, ठीक है। यहाँ देखिए कौन कौन सा, तो त्रिरत्न है सम्मत दर्शन, सम्मत ज्ञान, सम्यक आचरण, वही सम्यक ज्ञान विश्वास वाला बताए थे। बौद्ध धर्म के तीन रत्न है बुद्ध, धम्म और संघ। बुद्ध ने कहा था कि मेरे मार्ग पर चलो, उसके बाद से अगर हम अगर नहीं रहे तो संघ को अपनाओ और धम्म धम्म की यात्रा करो। बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि, ये बौद्ध धर्म के मंत्र हैं। शादी ब्याह बौद्ध धर्म से लोग कराते हैं तो ये वहाँ पे लोग बोला जाता है। देखिए वैदिक सभ्यता थी, यहाँ पे वैदिक सभ्यता ग्रामीण थी, याद रखिएगा गाँव की सभ्यता है। वैदिक काल की शुरुआत 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, कहीं 500 भी लिखा है आपकी किताब में, शुरू हुआ था। लेकिन इसमें 1500 से लेकर के और 1000 ईस्वी तक ऋग वैदिक काल चला और 1000 से 600 तक क्या चला, यहाँ से एक 1500 से हो गया ना, ये आपका उत्तर वैदिक काल चला। तो कैसे याद रखिएगा, यहाँ 1500 से लेकर के 1000, 1000 से लेकर के 600 तक, तो यहाँ से यहाँ तक हो गया ऋग वैदिक काल और यहाँ से यहाँ तक हो गया उत्तर वैदिक काल, सब मिला के वैदिक काल, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं ऋग वैदिक काल यहाँ लिख दिए हैं, कर्म के आधार पर बांटा गया है, ठीक। यही अच्छा था, जो काम करो वही धर्म में हो जाता था, आपका जात हो जाता। जैसे चमड़ा का काम करेंगे तो चमार बन जाएंगे क्योंकि कर्म के आधार पर। लेकिन अब क्या हो गया, उत्तर वैदिक काल में श्रम के आधार, सॉरी इसमें वंश के आधार पर बांटा गया है, कर्म के आधार पर, और इसमें श्रम के आधार पर। ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है। ऊपर वाला जो था यहाँ वंश हो जाएगा आपका, शुरू से ही जो हम लोग अपनाए हैं वो चीज़ें हो गया। अभी आपका क्या बन गया है, उत्तर वैदिक काल में जितना मेहनत करें तो मेहनत के आधार पर जाति का नाम रख दिया जाएगा, पहले ऐसा था। महावीर जैन को किस नदी के किनारे, रिजुपालिका, रिजुपालिका नदी के किनारे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बयालीस वर्ष के उम्र में। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजक कहाँ हुआ था? तो द्वितीय बौद्ध संगीति आपको बताए थे बिहार के मैप में, बीच वाला जो था, अरे बाप रे इतना डेंजर मैप, ठीक है। एक नंबर ये, दो नंबर यहाँ वैशाली, याद रखिएगा, तीन नंबर पाटलिपुत्रा, ठीक है। चतुर्थ बौद्ध संगीति श्रीनगर जम्मू कश्मीर वाला इलाके में हुआ था। किसने, किसके समय में हुआ था? कनिष्क के समय में हुआ था। किसके समय में? कनिष्क के समय में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी। यहाँ देखिए कनिष्क के समय में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है। और इस समय बौद्ध धर्म बाबू क्या हुआ था? टूट गया था। दो में एक बन गया कौन? हीनयान, और एक बन गया महायान। और गौतम बुद्ध ने कहा था कि जिस दिन बौद्ध धर्म में महिलाओं का एंट्री हो जाएगा उस दिन बौद्ध धर्म टूट जाएगा। आते आते हो गया, टूट गया, ठीक है। अब पता है उनमें, उनमें हुआ क्या था कि गौतम बुद्ध चाहते नहीं थे कि महिला बौद्ध धर्म को अपनाए, लेकिन उनके एक शिष्य, बहुत ही प्रिय शिष्य थे, ठीक है, आनंद, बोले कि सुनिए ना, एक काम कीजिए, महिला भी रहनी चाहिए, थोड़ा लड़की उड़की रहेगी, थोड़ा बौद्ध धर्म आगे बढ़ेगा। वो बोले कि ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है, बौद्ध धर्म जिस दिन एंट्री होगा लड़कियों का कहानी खत्म हो जाएगा, ध्यान कम लगेगा, इधर उधर ध्यान ज़्यादा जाएगा। बौद्ध धर्म संगति कहाँ हुई थी? प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? राजगीर में हुआ था। पहला बौद्ध संगति कहाँ होता है? राजगीर में। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, गौतम बुद्ध को खीर खिलाने कौन गई थी? सुजाता गई थी। उसी वक्त जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था बोध गया में, ठीक है, पीपल के वृक्ष के नीचे, तो उसी वक्त वैशाख पूर्णिमा के दिन इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, जन्म भी उसी समय हुआ और मरे भी वैशाख पूर्णिमा के दिन। कितना लकी इंसान है, ठीक है। यहाँ देखिए उन्होंने किस, कौन खीर खिलाया था? सुजाता इनको खीर खिलाई थी जब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी गया में। अगला क्वेश्चन देखिए, गौतम बुद्ध के समकालीन मगध सम्राट, देखिए अब सुनिए, बिंबिसार तो मेन थे, ठीक है, लेकिन इनके पुत्र का नाम अजातशत्रु, तो ये दोनों थे, तो हम लोग माने कि इनको बिंबिसार को, ठीक है। महात्मा बुद्ध का ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? तो महात्मा बुद्ध का ज्ञान, ज्ञान हो जाएगा बोध गया, और जन्म हुआ था लुम्बिनी में, याद रखिए। अब पहली बार इन्होंने जाकर के ज्ञान बांटा था, उपदेश दिया था सारनाथ में, याद रहेगा। चलिए बौद्ध गया में, एक मिनट ये थोड़ा सा, हाँ ठीक है, बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति निरंजना नदी या उसी को फाल्गु नदी भी कहते हैं। देखिए जो महावीर स्वामी थे वो ऋजुपालिका नदी के किनारे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, और जो ये थे इनको गौतम बुद्ध को निरंजना या फल्गु नदी भी उसको कहते हैं, उसको बौद्ध वृक्ष के नीचे, पीपल का वृक्ष था और वो साल का वृक्ष था, ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था और उनके बचपन का नाम, महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था, ठीक है। इनके पिता का नाम था शुद्धोधन और माता का नाम प्रजापति गौतमी, पुत्र का नाम राहुल था। राहुल माने होता है रास्ते का कांटा, ठीक है। इसकी बहुत अच्छा कहानी है इनका भी कि क्यों रास्ते का कांटा नाम रख दिए। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, वर्धमान किसका था? महावीर का नाम था, याद रखिए। राहुल गौतम बुद्ध के बेटे का नाम था। अब देखिए गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के किनारे प्राप्त हुआ? तो यह नहीं हो जाएगा, ये हो जाएगा निरंजना या फल्गु नदी के किनारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा धर्म चक्र परिवर्तन क्या है? तो ये प्रथम उपदेश देता है, धर्म वाला चक्र हमेशा घूमते रहता है, ऐसे रहता है, ठीक है। हीनयान और महायान कौन टूटा था जी? बौद्ध धर्म टूटा था, तो हीनयान और महायान धर्म संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा प्राचीन भारत में द्वितीय शहरीकरण कब हुआ था? तो ऋग्वैदिक काल में या फिर उत्तर वैदिक काल, प्राग वैदिक काल या मौर्य वैदिक काल। इसका आंसर क्या होगा? ऋग्वैदिक काल। एक मिनट क्वेश्चन थोड़ा सा, प्राचीन भारत में द्वितीय शहरीकरण ऋग्वैदिक काल या उत्तर वैदिक काल या प्राग मौर्य काल, यही आपका होना चाहिए, प्राग मौर्य काल होगा, यही होगा प्राग मौर्य काल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित वर्गों में से किस उपनयन संस्कार अधिकार नहीं है? यानी कि यहाँ निम्नलिखित वर्ग में किसे उपनयन संस्कार, ठीक है, उपनयन संस्कार अधिकार में नहीं था, अधिकार नहीं था। तो उपनयन संस्कार माने आप इधर उधर घूम नहीं सकते हैं, ठीक है। तो ये शूद्र को बोला जाता था, माने देखिए ब्राह्मण कभी नहीं देखना चाहते थे शूद्र को, ठीक है, वो चाहते थे कि धर्म और जात के मामला में सबसे बड़े हम, ठीक है, इस मामले में ब्राह्मण यानी पंडित जी लोग किसी को देखना नहीं चाहता था, और आज भी धर्म को लड़ाने का काम ये लोग करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गौतम बुद्ध के बचपन का नाम, एक मिनट, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में, और ज्ञान की प्राप्ति गया, ग से ज्ञान और ज्ञ से ज्ञान और ग से गया, याद रखिएगा। इनके दो शिष्य थे आनंद और उपाली, यही बोले थे कि गुरुजी एंट्री होना चाहिए महिलाओं का। यहाँ देखिए सर्वमान्य मत के अनुसार आर्य कहाँ से आए थे? आर्य मध्य एशिया से आए थे, लेकिन किसी किसी का मानना है कि आर्य उत्तरी ध्रुव से आए थे, कोई कहता है कि तिब्बत से आए थे। तो कौन कौन क्या क्या कहता है यहाँ देख सकते हैं। स्वामी दयानंद, इनको दया आता था तो बोलते थे तिब्बत से आए थे। तिलक बोले हैं उत्तरी ध्रुव से आए थे, ठीक है। लेकिन पश्चिमी विद्वान मैक्स मुलर ने बोला था कि आर्य मध्य एशिया से आए थे, तो लगभग सभी लोगों का मानना है कि आर्य मध्य एशिया से आए थे, ये याद कर लीजिएगा।
ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं 28 नंबर, जैनियों के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो एक नंबर पे ऋषभ बाबू थे, याद रखिएगा। कौन थे? ऋषभ बाबू थे। विश्व शांति स्तूप कहाँ है? तो विश्व शांति स्तूप है राजगृह में, याद रखिएगा। और सांची स्तूप कहाँ है? तो यह मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा। और शांति बिहार के राजगीर। ऋग्वेद में कितने मंडल? 10 मंडल। और कितने सूक्त पूछ दिया आप कल वाला वीडियो में, इससे पहले वाला में देखिएगा, सूक्त होता है 10 पर 28 चढ़ा दे, 10 28 सूक्त होता है। ठीक है, चलिए वेद का क्या अर्थ है? वेद का अर्थ है धार्मिक ज्ञान, यानी कि ये हो जाएगा ज्ञान। ऋग्वेद के लोग किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वेद के लोग ऑप्शन थोड़ा देखें हम, लक्ष्मी, शिव, विष्णु और प्राकृतिक। प्राकृतिक की पूजा करते थे, वो किसी भगवान भगवान को नहीं मानते थे। और बौद्ध धर्म और जैन धर्म में ये बताया गया है कि मूर्ति पूजन नहीं करना है, लेकिन आखिरकार बौद्ध धर्म में जब से मूर्ति पूजा होने लगा, बौद्ध धर्म को मानने वाला कोई नहीं रहा। ठीक है, <clears throat> अब मान लीजिए किसी चीज़ को आप मना करा रहे हैं, वही काम आप कर रहे हैं, तो फिर वो गलत है ना। निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन है? सबसे पुराना वेद कौन है बताइए। तो ये हो जाएगा ऋग्वेद। कौन हो जाएगा? ऋग्वेद। 33 नंबर, गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ की थी? तो सारनाथ में पहली बार हुआ था, याद रखिएगा, सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने गृह त्याग, पहले तो ये बता दें कि ये 29 बरस के उम्र में गौतम बुद्ध गृह त्यागे थे, ठीक है। 6 साल तक इन्होंने तपस्या भी किया था, ठीक है, सारनाथ में। लेकिन यहाँ क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध ने गृह त्याग की घटना को बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण, याद रखिए, महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, इसे गृह त्याग को बोला जाता है, ठीक है। थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है। किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हो गया? तो भाई ये कनिष्क के शासन, एक मिनट, क्वेश्चन है ऑप्शन है नहीं है इसका, क्या बात है। तो आपको बता दें कनिष्क के समय में ऊपर क्वेश्चन था हीनयान और महायान, तो इधर सॉरी इधर दिया है, कनिष्क के काल में बौद्ध धर्म टूट गया था। निम्नलिखित में से कौन गौतम बुद्ध के शिष्य थे? तो यहाँ आनंद और उपाली थे, आपको बताए भी थे आनंद और उपाली। अगर वीडियो को ध्यान से बाबू देखते हैं तो आपसे ये क्वेश्चन पूरा का पूरा बन जाएगा। और प्लीज़ अगर लाइक के बटन को नहीं दबाए हैं तो एक बार प्लीज़ दबा दीजिए, दोबारा मत दबाइएगा, डिसलाइक हो जाएगा। बुद्ध के सारनाथ में दिया गया प्रवचन को क्या कहा जाता है? तो यही ये बुद्ध के बताए थे ना, चक्र परिवर्तन, धर्म चक्र परिवर्तन, यानी धर्म अपना अपना बदलना चाहते थे सबका। पहला उपदेश सारनाथ में दिए थे। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण क्या है? देखिए महापरिनिर्वाण का मतलब होता है क्या है बता दें आपको। देखिए जब आप पूरा का पूरा ज्ञान की प्राप्ति करके तब आपकी मृत्यु हो रही है तो उसे महापरिनिर्वाण कहते हैं, ठीक है। अब बिना ज्ञान प्राप्त किए मरे तो मर गए, बात खत्म। तो ये कहाँ पे? कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई है। लोग कुशीनगर घूमने जाते हैं ना, तो यहीं पे जाते हैं देखने के लिए कैसे मरे थे। तो ये देखिए चार सौ तिरासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश में के कुशीनगर जिला है, उनमें इनकी मृत्यु हुई थी।
आर्यों का प्रिय पेय चीज क्या था? पेय पदार्थ सोमरस पीते थे। वो क्या पीते थे? सोमरस। आर्य अभी कहाँ से आए थे? डाउट था ना, तो मध्य एशिया आपको बता दे। श्वेतांबर, बाप रे, जैन धर्म बड़ी खतरनाक धर्म है जी। इसमें जब मृत्यु होती है ना तो शरीर को तड़पा करके भूखे प्यासे मरना चाहिए, मरना पड़ता है। तो देखिए इसीलिए जैन धर्म टूट गया और एक हो गया श्वेतांबर और एक हो गया दिगंबर। श्वेतांबर श्वेत वस्त्र पहनते थे और दिगंबर बिना कपड़ा के रहते थे, ठीक है, आपको याद होना चाहिए। तो ये है जैन धर्म से रिलेटेड, ठीक है। अब देखिए श्वेतांबर श्वेत वस्त्र और दिगंबर वस्त्रहीन, यहाँ लिख भी दिए हैं। सांची, सांची के स्तूप किस राज्य में? यही है स्तूप, तो ये मध्य प्रदेश में है। और विश्व शांति स्तूप कहाँ है? तो ये है राजगीर में, बिहार वाला राजगीर में। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा लेसन आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो प्लीज़ ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे अंदर मोटिवेशन जाएगा। और कल मैं गारंटी दे रहा हूँ बाबू कि कल एनी हाउ आपका किताब सेकेंड वाला में चार या पाँच लेसन वो कंप्लीट होगा और परसों उसके बाद वाला, उसके बाद से सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा और उसके बाद आपको हिस्ट्री और ज्योग्राफी का टेस्ट देना होगा। उसमें अगर आप सौ में कितने क्वेश्चन में बाबू, सौ में अगर आप चालीस क्वेश्चन कर लेते हैं या पचास, तो समझिए आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और क्वेश्चन उसी से रहेगा, क्योंकि बहुत मेहनत लग रहा है बाबू, रात रात को जग करके क्वेश्चन एडिट करना पड़ रहा है, बहुत मेहनत का काम है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले बुक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।